हेलो स्टूडेंट्स, बेल सम्टा ट्यूटर टिप्स, मैं हूँ सरवजी सिंग, आज हम करेंगे अकाउंटिंग क्वेशन का सैवन सम टी एस गरेवाल की बुक्स में से सो देखिए हमारे पास बुक में सैवन सम में तीन ट्रांजेक्शन है जो हम बन वाए बन सॉल्व कराते हैं आपको और आप इनको नोट अन करो और जाफिर अंडर्सेंड करो चलिए शुरू करते हैं format as it is ही रहेगा जो हमने पहले पढ़ा हुआ है ठीक है so start करते है serial number में पहली transaction आजाएगी आगे particular में लिखेंगे started business with cash rupees 1 lakh अब क्या हो रहा है business start कर रहा है और एक लाख रूपे से ठीक है तो cash आ रहा है capital issue हो रही है owner को asset कौन सा निया credit होगा cash कितने का 1 lakh rupees का और liability में को impact नहीं आएगा और capital कितने आजएगी 1 lakh rupees अब इनका total लगा देते हैं cash का बरस कितना आजएगा 1 lakh capital का बरस कितना आजएगा 1 lakh second transaction है purchase goods for cash 20,000 and on credit 30,000 जहाँ पे हम दो तरह की purchase हो रही है transaction में 20,000 की cash purchase हो रही है और 30,000 की credit purchase हो रही है total stock हमारे पास कितना आ रहा है 50,000 का ठीक है तो नया asset create हो जाएगा stock कितने का आएगा 50,000 का cash कितना जा रहा है minus 20,000 और एक liability create हो रही है कौन सी creditor कितने के 30,000 की 30,000 के goods हमने उधार पे खरी दिया है तो वो creditor बन जाएगे हमारे 30,000 capital में कोई अथर नहीं होगा अब इनका total लगा देते हैं cash का balance कितना आ जाएगा 80,000 stock का 50,000 creditor 30,000 capital का 1,000,000 next transaction करते हैं sold goods for cash costing 10,000 and on credit costing 15,000 both at the profit of 20% अब goods भी sold हो रहीं है cash पर और credit पर हमें costing दी हुई है sale price निकालना है sale price कितना है दोनों पर profit एड करना है 20-20% profit है दोनों पर stock total कितने का जाएगा 10 plus 15 25,000 stock में से subtract कर दीजे 25,000 cash कितने का आएगा 10,000 plus 20% 20% उसमें profit एड करना है न तो 10,000 का 20% कितना हो गया चेक करो 2000 means 2000 10 plus 2 is equal to 12,000 अब cash में कितना है जाएगा 12,000 आगे हमारे पास है credit sale credit sale कितने की है 15,000 की तो credit sale में निया asset create हो जाएगा कौन सा debtors debtors कितने के बनेंगे 15,000 plus 20% profit 15,000 का 20% करो कितना आएगा 3000 15 plus 3 आपके पास आगा 18,000 debtor में कितना एड हो जाएगा 18,000 ठीक है total profit हमारे पास कितना हो गया 2000 cash पे और 3000 credit sale पे total लगाओ तो 5000 अब 5000 का 5000 एड कर दो capital में ठीक है अब इनका total लगा देते हैं हमारे पास answer आजएगा cash के answer कितना आगया हमारे पास 92,000 stock 25,000 50,000 एड 25,000 सब्ट्रेक्ट करो तो आपके पास कितना बच जाएगा 25,000 debtor 18,000 credit है 30,000 और capital है 1,05,000 अब इनका total लगा लगा देते हैं answer देले कितना बनता है answer का total लगा लो 90,000 प्लस 25,000 प्लस 18,000 is equal to 1,35,000 और liability प्लस capital का total लगा लो तो कितना बन जाता है 1,35,000 आपकी continuity question equal है तो आपका sum solve हो गया आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं next वीडियो में so वीडियो को like करें, shake करें अपने friends और relative के साथ comment करें अगर कोई भी doubt है आपको हमारी team आपका doubt के लिए करने में पूरी help करेगी और subscribe करें चैनल को next वीडियो की notification प्राप्त करने के लिए so thanks for watching, bye bye, sashri akal, good morning, good afternoon, good evening, good night, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं